कि आप में समय भी निकाला और बहुत गंबीरता के साथ अपनी बाते रखी लेकिन मेरा आपसे आगरह है कि अब तक जो कुछ भी चर्चाएं डिस्कसन हुआ है उसमें सभी राजजी इन्वाल है अपसर लेवल पर इन्वाल है दुनिया के अनुभवों को भी शेयर लेकिन फ पब्लिक लाइफ में काम करने वाले लोगों की एक विशेश द्रश्टी होती है क्योंकि इन चीजों को अगर आपके सुझाओं मिलेंगे तो मेरा अग्रह है कि आप लिखीत में अगर हो सके उतना जल्दी क्योंकि आज भी कुछ अच्छे मुद्धे उठाएं सबने को यह हो यह हो यह हो इससे भी जादा होंगे यह अगर मिल जाएंगे तो हमें अपनी स्ट्रेजी वर्काउट करने में सुभीत आओगी और यह कोई किसे पर थोप नहीं सकता है बारत सरकार निर्णे करेंगे हम यह करेंगे और राज्य सरकार ऐसा नहीं हो सकता हम सब को मिलकर के ह कि इस चीज को आगे बढ़ाना पड़ेगा और इसलिए सब के विशों का बड़ा महत्वा है कि कोरोना संक्रमन से जुड़े जो प्रेजेंटर्शन हुए उनमें भी काफी जानकारियां उभर कर आई है आज मैं प्रारम में कुछ मुख्यमंत्रियों से बात की थी जहारा स्थ प्रेजिती और डिस्टुबिशन को लेकर भी जो कुछ भी चर्चाय हुई है एक प्रकार से बीडिया में जो चलता है वो अलग चीज होती है हमें तीन चीजों को ऑथेंटिकली ही आगे बढ़ना पड़ेगा क्योंकि हम सिस्टिम का हिस्सा है लेकिन फिर भी काफी चित्र प्रस्ट हुआ है एक समय था है जब हम सभी के सामने चुनोती एक अंजान ताकत से लड़ने की थी लेकिन देश के संगढ़ित प्रयासों ने इस चुनोती से मुकाबला किया नुक्सान को कम से कम रखा आज रिकवरी रेट और फेटरलिटी रेट दोनों ही मामलों में भार दुनिया के अधिकतर देशों से बहुत संभली हुई स्थिति में है हम सभी के अथक प्रयासों से देश में टेस्टिंग से लेकर टेटमेंट का एक बहुत बड़ा नेटवर्क आज काम कर रहा है इस नेटवर्क का लगातार विस्तार भी किया जा रहा है पीएम केर्स के माध्यम से ऑक्सीजन और वेंटिलेटर सुपलब्द कराने पर भी विशेश जोर है कोशिच यह है कि देश के मेडिकल कॉलेश और जिला अस्पतालों को ऑक्सीजन जनरेशन के मामले में सेल्फ सब्सेजन बनाया जाए इसलिए अभी 160 से जादा नए उक्सीजन प्लांट के निर्माण की प्रक्रिया अलड़ी शुरू की गई है पीएम केर्स फंड से देश के अलग-अलग अस्पतालों को हजारों नए वेंटिलेटर से मिलने भी सुनिश्चित हुए है वेंटिलेटर्स के लिए पीएम केर्स फंड से दोहजार करोड पे अल्रेडी स्विक्रूत किये गए है सथे कोरोना के मुकाबले के बीते आट-दस महिने के अनुभव के बाद देश के पास परियाप्ट डेटा है कोरोना के मैनेजमेंट को लेकर एक व्यापक अनुभव है आगे की रणनीती बताते समय हमें बीते कुछ महिनों के दोरान देश के लोगों ने हमारे समाज ने कैसे रिक किया है कैसे रिस्पॉन किया है मुझे लगता है इसको भी हमें समयना होगा कि कोरोना के दोरान भारत के लोगों के वहवार भी एक तरस से अलग-अलग चरणों में रहा है और अलग-अलग जगा पे अलग-अलग रहा है जैसे हम मोटा-मोटा देखे तो पहला चरण था बना डर था, खौप था किसी को यह समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो जाएगा और पूरी दुनिया का है हाल था हर कोई pandemic में था और उसी हिसाब से हर कोई react कर रहा था हमने देखा प्रारम में आत्मत्या तक की घटना घटी दी पता चला कोरोना हुआ तो आत्मत्या कर दी इसके बाद धेरे धेरे दुसरा चरण आया दूसरे चरण में लोगों के मन में भाय के साथ साथ दूसरों के लिए संदे भी जूड़ गया उनको लगना कि इसको करोना हो गया मतलब कुछ गंबीर बाबला है दूर भागो एक प्रकार से घर में से भी नफरत का माहूल बन गया और बिमारी की वज़े से समाज में कटने का डर लोगों को लगने लगा इस कारण कोरोना के बाद कई लोग संक्रमन को छिपाने लगे उनको लगा कि यह तो बताना नहीं चाहिए है कुछ समाज में मैं कट जाओंगा अब उसमें से भी हम देरे देरे समझे लोग भाग आए तीसरा चरण हम सुरुआ और तीसरे चरण में लोग कापी हद तक संबलने लगे अब संक्रमन को स्विकार रेगे लगे और एनाउस भी करने लगे मुझे तकलिव है मैं आइसोलर कर रहा हूं मैं कोरोंटाइल कर रह और हमने देखा कि लोग एलेट भी होटने लगे और इस तीसरे चरण के बाद हम चौथे चरण में पहुंचे जब कोरोना से रिकवरी का रेड बढ़ा तो लोगों को लगता है कि ये वाइरस नुक्सान नहीं कर रहा है ये कमजोर हो गया है बहुत से लोग ये भी सोचने लगा है कि अगर बिमार हो भी गए तो ठीक हो जाएंगे इस वज़े से लाप और वाइव का ये स्टेज बहुत बड़ा व्यापक हो गया है और इसलिए मैंने हमारे त्योहारों के शुरुवात में ही स्पेशली राष्ट के नाम संदेश दे करके सब को हाथ जोड़ करके प्राष्णा की दिलाइं मत बरत किये कोई वैक्सिन नहीं है दबाई नहीं है हमारे पास एक ही रास्ता बचाएं हम हर एक को कैसे अपने अपने आप बचाएं और हमारी जो गल्तियां हुई वही एक खत्रा बन गया थोड़ा डिलाय आ गई इस चौते चरण में लोगों को कोरोना की गंबीरता के प्रती हमें फिर से जागरू करना ही होगा हम एकदम से वैक्सिन पर सिप तो जिसको काम करना है करेंगे हमें तो कोरोना पर ही फोकस करना है हमें किसी भी हालत में डिलाइं नहीं बरतने देनी है हां शुरू में कुछ बंदन इसलिए लगाने पड़ तो चीजे समल सकती हैं, जो जो चीज हम तयार करें उसको जरा इंप्लिमेंट करें, और हमें आगे अब कोई बढ़े नहीं, इसकी चिंदा जुरू करनी होगी, कोई नहीं गड़बड़े नहीं हो, आपता के गहरे समंदर से हम निकले हैं, यह हम मान के चलें, इतरा बड़ा दुनिया मानती थी कि भारत तो नहीं समल पाएगा, आपता के गहरे समंदर से हम निकल कर हम किनारे के तरफ बढ़ रहे हैं, हम सभी के साथ, वो पुरानी जो एक शेर साहरी चलती है, ऐसा न हो जाए, कि हमारी किस्ती भी, वहाँ डूबी, जहां पानी कम था, यह स्थिती ह में नहीं आने देनी, सात्यों आज हम दुनिया भर में देख रहे हैं, कि जिन देशों में कोरोना कम हो रहा था, आपको पूरा चार्ड बताया, कैसे तेजी से संक्रवन फैल रहा है, हमारी यहां भी, कुछ राज्यों में ये ट्रेंड, चिंता जरक है ही है, इसलिए हम सभ कमी को सासन, प्रसासन को पहले से भी अधिक जागरूत, अधिक सतर्क रहने की जरूरत है, हमें ट्रांस्मिशन को कम कर लेक लिए, अपने प्रयासों को जरा और गती देनी होगी, टेस्टिंग हो, कन्फरमेशन, कॉंटक टेसिंग, डेटा, इन सारी जूरी किसी भी तरह की कमी को हमें सरवोच्य प्रासिकता देते हुए, उसको ठीक करना होगा, पॉजिटिविटी रेट को पांच परसन के दायरे में लाना ही होगा, और मैं मानता हूँ, छोटी-छोटी काईव पर कहिए, गभी एक क्यों बड़ा, आधा क्यों बड़ा, दो क्यों बड़ा, हम रा PCR टेस्ट का अनुपात बढ़ना चाहिए, जो गरोमा एसलोटेड मरीज है, उनकी मोनिटरिंग जादा बहतर तरीके से करनी होगी, आप भी जानते हैं कि अगर वहाँ थोड़ी भी डिलाई रही, तो मरीज बहुत गंबिल स्थिति में स्वताल आता है, फिर हम बचानी पात रहे हैं, जो गाउं है, कमुनिटिटी के स्थर पर हेल सेंटर हैं, उनको भी हमें ज्यादा एक्विप करना ही होगा, गाउं के आजबाद भी इंस्वासेक्टर ठीक रहे, ऑक्सिजन की सप्लाई परियाप्त रहे, यह हमें देखना होगा, हम लोगों का लक्ष होना कि फेटलिटी रेट को एक प्रतिसरत से भी नीचे लाएं, और वो भी मैंने जैसे कहा, छोटे-छोटे इलाके में देखा जब एक मुर्तिव हुई, क्यों हुई, जितना इतना फोकस करेंगे, तब स्थिती को समाल पाएंगे, और सबसे बड़ी बात, जागरुपता अभि व्यक्तिव को हमने एंगेज किया था, उन्हें फिर एक्टिव करना होगा, साथ वाप बलीभादी परिचित है कि कोरोना की वैक्षिन को लेकर इंटरनेशनली और नेशनली किस तरह की खबरें आ रही है, आज दुनिया में भी और देश में भी जैसे आभी आपको प्रेज वैक्षिन के रिशर्च में काम पहुंचा है, भारत सरकार हर डेवलप्मेंट पर बारीकी से नजर रखे हुए हैं, हम सब के संपर्ग में भी हैं, और अभी ये तय नहीं है कि वैक्षिन की एक डोज होगी, दोज होगी, तिन डोज होगी, ये भी तय नहीं है कि इसकी किमत कितनी होगी, उसकी किमत कितनी होगी, यह कैसे होगी, यहने अभी भी इन सारी चीजों के सवालों के जवाब हमारे पास नहीं है, क्योंकि जो इसके बनाने वाले हैं, दुनिया में जिस प्रकार की corporate world भी है, उनका भी एक competition है, दुनिया के देशों के भी अपने अपने diplomatic interest होते हैं, WHO से भी हमें इंतजार करना पड़ता हैं, तो हमें यह इन चीजों को वैस्विक संदर महीं आगा बढ़ना पड़ेगा, हम इंडियन डेवलपर्स और manufacturer के साथ भी हमारी जो भी टीम काम करने हैं, यह पूरी तरह संपर्ग हैं, इसके अलावा global regulators, अन्य देशों की governments, multilator institutions और साथी international companies, सभी के साथ चितना संपर्ग बढ़ सके, जितनी रियल टाइम कम्मुनिकेशन हो, इसके लिए पूरा प्रयास एक व्यवस्ता बनी हुई है, साथी कोरोना के खिलाब अपने लड़ाई में हमने शरुवात से ही एक एक देशवाजी का जीवन बचाने को सर्व योगी कि सभी तक कोरोना की वैक्सिन पहुँचे, उसमें तो कोई विवाद हो जी नहीं सकता है, लेकि कोरोना की वैक्सिन से जुड़े भारत का अभियान अपने हर नागी के लिए एक प्रकार से national commitment की तरह है, इतना बड़ा टिकार करना अभियान स्मूध हो, के कोर्डिनेशन के साथ एक टीम के रूप में काम करना ही पड़ेगा, साथियों वैक्सिन को लेकर भारत के पास जैसा अनुभव है, वो दुनिया के बड़े बड़े देशों को भी नहीं है, हमारे लिए जितनी जरूरी है, स्पीड है, उतनी ही जरूरी है, सेप्ती भी है भारत जो भी वैक्सिन अपने नागरिकों को देगा, वो हर वैज्ञानी कसोडी पर खरी होगी, जहां तक वैक्सिन के डिस्ट्रिबुशन की बात है, तो उसकी तैयारी भी आप सभी राज्जों के साथ मिलकर के की जाय सके रही है, वैक्सिन प्रात्मिक ताके आधार पर क इससे लगाई जाएगी, यह राज्जों के साथ मिलकर करेंगे, यह मोटा मोटा खाका भी आपके सामने रखा है, कि अगर इस पकार से WHO ने जो कहा है, हम चलते हैं तो अच्छा है, लेकिन फिर भी यह निर्णे तो हम सब मिलकर के ही करेंगे, हर राज्जों के सुझाव का म दे करके ववस्ताइं खड़ी कर देना, शूरू कर देना चाहिए, कहां कहें संभव होगे, उसके पैरामिटर्स क्या होगे, उस पर हमें यहां से सुचना है तो डिपार्टमेंट को चली गई है, लेकिन इसको अब इंप्लिमेंट करने के हमने रेडी रखना पड़ेगा, और जरूरत पड़ी तो अतिरिक सप्लाई भी सुनेश्चित की जाएगी, और इसका विस्तुर प्लान बहुत जल्द ही राज्य सरकारों के साथ मिल करके ताई कर दिया जाएगा, हमारी राज्यों के और कहिंदर की टीम साथ लगाता और वो बार्चित कर रहे हैं, काम चल और मैं तो चाहूंगा कि ब्लॉक लेवल तक हम जितना जल्दी ववस्ताइं खड़ी करेंगे और किसी ने किसी एक व्यक्ति को काम देना पड़ेगा, इन कमीटियों की रेगुलर बैटे को हो, उनकी ट्रेनिंग हो, उनकी मोनिटरिंग हो, जो ओनलाइन ट्रेनिंग होती है वो भी शुरू हो, हमें हमारा रोज मरा के काम के साथ कोरोना से लड़ते लड़ते भी इस एक व्यवस्ता को भी विक्सित तुरंद करना पड़ेगा, ये मेरा आगरर हैगा, जो कुछ सवाल आपने कहे हैं, कौन सी वैक्सिन कितनी किमत में आएगी, ये भी तरह नहीं है, म दुनिया में जो वैक्सिन बन नहीं है, बेबी मैनुफेक्शिनिंग के लिए भारत को के लोगों के साथ ही बात कर रहे हैं, कंपलियों के साथ, लेकिन इन सारे विश्व में हम जानते हैं कि 20 साल से माननीर जे कोई दबाई पॉपिलर हुई है, 20 साल से लाखों लोग उसका उपियोग कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों का उसका रिएक्शन आता है, आज भी आता है, 20 साल के बाद भी आता है, तो ऐसा इसमें भी संभव है, निर्णय वैज्ञानिक तराजु पर ही तोला जाना चाहिए, निर्णय उसकी जो अथोरिटीज हैं, उन अथोरिटीज के certified व्यवस्था से होनी चाहिए, हम लोग समाज जीवन की चिंता करते हैं, लेकिन हम सब जानते हैं कि हम कोई वग्यानिक नहीं है, हम इसकी expertise हमारी नहीं है, तो हमें दुनिया में से जो व्यवस्था के तहज जो चीज़ा आती हैं, आखिर कर उसी को ही स्विकार करना पड़ किस प्रकार से आप delivery नीचे तक ले जाएंगे, आप जितना जल्दी बहुत detail प्लान करके लिख करके भेजेंगे, तो निर्ने करने में सुभीदा होगी और आपके विचारों का ताकत इसमें बहुत है, राज्यों का अनुभव बहुत एहमियत रखता है, क्योंकि वहीं से चीज आगे बढ़ने वाली है, और इसलिए मैं चाहूँगा कि आपका बहुत ही एक प्रकार से प्रोयक्टिव पार्टिसिपेशन इसमें बने, यही मेरी अपेक्षा है, लेकिन मैंने पहले ही कहा, वैक्सीन अपनी जगा पे है, वो काम होना है, करेंगे, लेकिन कोरोना की लड़ाई जराबी धीली नहीं पढ़नी चाहिए, थोड़ा सा भी डिलास नहीं आनी चाहिए, यही मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, आज मेरी तमिलनाडू और पुडिचेरी के मुख्मिंत्रियों से बात करने का मज़ा उसर मिला, आंधर से मैं फोन नहीं कर पाया था एक साइकलोन हमारे पूर्वी तट पे एक्टिव हुआ है, वो कल साइद तमिलनाडू, पुडिचेरी और आंधर का कुछ हिस्सा बहाँ पर आगे बढ़ रहा है, सारी बारत सरकार की टीमें बहुत एक्टिव हैं, सब लोग गए हैं, मैंने आज दो आधर नियों मुख्मि मुख्मिंतरी जोए से बात की थी, आंधर के मुख्मिंतरी जोए से अभी इसके बात करूँगा, लेकिन सब के लिए पुरी तरह भारत सरकार और राज सरकारे मिल करके, और पहला काम खाली करवाना, लोकों को बचाना, इस पर हमारा जोड रहें, फिर एक बार मैं आप सब का बहुत आभारी हो, आप समने समय निकाला, लेकिन मैं आगरह करूँगा, आप जल्दी से मुझे कुछने कुछ जानकरिया भेजिए, धन्यवाद.